प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को कल पहली semi high speed train rapidx राष्ट्र को समर्पित करने जा रहे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री जनरल vk Singh. जनरल साहब, कल प्रधानमंत्री जी आपके संसदीय क्षेत्र में पहुंच रहे हैं और वहां देश की पहली सेमी हाई स्पीड rapidx जनता को समर्पित करने जा रहे हैं। किस तरीके का माहौल है गाजियाबाद में?
माहौल बहुत खुशनुमा है, माहौल उत्साह का है। माहौल जब प्रधानमंत्री जी आएंगे तो सब अपना आभार भी प्रकट करेंगे कि एक इतना बड़ा प्रोजेक्ट गाजियाबाद के अंदर आया है। प्रोजेक्ट कई दिनों से चल रहा है, उसका प्रथम चरण अब लोकार्पण हो रहा है जो कि 17 किलोमीटर का होगा, साहिबाबाद से duhai तक। इस साल के अंत तक आनंद विहार और मेरठ तक पहुंचने का rrts का पक्का इरादा है और हम आशा करते हैं कि साल के अंत तक ये दोनों जगह भी जुड़ जाएं तो दिल्ली से मेरठ जाना लोगों के लिए आसान हो जाएगा।
जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की कमान संभाली है पीएम के तौर पे, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो या ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम हो, लगातार आमूल चूल परिवर्तन हो रहा है। अब ये rapidx नई train है, मेट्रो और इसमें कितना अंतर पाए, क्योंकि आपने तो उस train को देखा होगा ट्रायल के दौरान।
देखिए, पहली चीज तो आ, मैं ये कहना चाहूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी की दूर की सोच है, इसीलिए उन्होंने कहा है कि अमृतकाल के 25 वर्ष है भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के। इंफ्रास्ट्रक्चर उसका एक मुख्य हिस्सा है। जब इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा तो बाकी चीजें भी और उसके साथ जुड़ती चली जाएंगी। जहां तक इस train का सवाल है, पहली चीज तो इसके अंदर स्टेशन थोड़ी दूरी पर है, मेट्रो के अंदर नजदीक नजदीक होते हैं, इसलिए उसकी स्पीड कम चलती है। ये क्योंकि दूरी पर है, इसमें जब हम पीछे ट्रायल पर गए थे तो 120 किलोमीटर तक पता ही नहीं चलता कितने सेकंड के अंदर पहुंच गई, और इसीलिए इसकी गति तेज होगी। दिल्ली से मेरठ एक घंटे के अंदर या एक घंटे से कम के अंदर आदमी पहुंच जाएगा।
मेरठ कब तक आप train दौड़ा देंगे और और अगला प्लान क्या है?
अगले साल अगले साल तक दौड़ा देंगे। आगे इसके लिए सर्वे चल रहा है ताकि जेवर एयरपोर्ट को भी कनेक्टिव मिल सके, क्योंकि ये सारा पश्चिमी उत्तर प्रदेश जेवर के लिए एयरपोर्ट के लिए एक कैचमेंट एरिया है, तो जो जाना चाहेगा उसके लिए आसानी है। duhai आओ जेवर से और सीधे निकलते चले जाओ दिल्ली के लिए या मेरठ के लिए, तो एक आसान राह हो जाएगी लोग।
मुख्यमंत्री भी दिल्ली आ रहे हैं, कल कार्यक्रम में शिरकत करेंगे, तमाम कैबिनेट मंत्री भी होंगे। किस तरीके से प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर तैयारियां हैं, उनके स्वागत की क्या व्यवस्था की गई?
मैं कहूंगा कि आप खुद जाके जमीन पर देखें कि क्या तैयारियां की गई हैं। मुझे पूरी आशा है कि वो तैयारियां उस मौके के उपयुक्त हैं जिसके लिए प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं।
प्रभु श्री राम का मंदिर अयोध्या में बन रहा है, आपका एयरपोर्ट भी बन रहा है, कब तक वहां तक हवाई अड्डा भी शुरू हो जाएगा? एयर कनेक्टिविटी अयोध्या की कब से शुरू हो जाएगी?
देखिए, हवाई अड्डा तक हवाई अड्डा तकरीबन बन गया है, कुछ चीज़ें टेक्निकल बाकी हैं, उसकी लाइसेंसिंग चल रही है। हम आशा करते हैं कि साल के अंत तक जैसे जैसे मंदिर के लोग के खुलने की बात हो, उसके साथ साथ हवाई अड्डा भी खुल जाएगा।
अंतिम सवाल है कि आजम खान और उनके परिवार को बेटे के फर्जी जन्म प्रमाण पत्र के मामले में दोषी ठहराया गया, सजा दी गई। सपा नेता अखिलेश यादव कह रहे हैं कि मुसलमान होने की वजह से आजम खान को ये सजा भुगतनी पड़ रही है, ये उनको इस तरीके से प्रताड़ित किया जा रहा है।
तो क्या ये टिप्पणी जजेस के ऊपर है? मैं तो पूछना चाहूंगा उनसे, आप भी पूछिएगा उनसे, क्या आप जज को दोष दे रहे हैं कि उसने मुसलमान को सजा दी है? अगर कोई भी गलती करेगा देश के अंदर, देश के कानून के हिसाब से चलेगा, उसके अंदर ना जाति है ना धर्म है।
आपको क्यों लग रहा है इसको धार्मिक चश्मे से क्यों देखा जा रहा है?
देखिए, अखिलेश जी हर चीज को उसी चश्मे से देखते हैं, चश्मा खुद लगाते नहीं है लेकिन देखते उस चश्मे से। मेरा अपना मानना है भारत तब आगे बढ़ेगा जब हम इन चीजों के अंदर ना पड़े, हम एक होकर चले। अब जो लोग भारत को आगे नहीं देना चाहते कि वो आगे बढ़े, वो कुछ ना कुछ इसके अंदर अड़ंगा लगाते हैं।
एक सवाल और अंतिम है कि अभी हमास का जिस तरीके से इजराइल के साथ मामला चल रहा है, प्रधानमंत्री ने सीधे संदेश दे दिया है कि आतंकवाद के विरुद्ध सभी देश एकजुट हों, लेकिन कुछ राजनीतिज्ञ हैं, पार्टियां भी हैं जो लगातार विरोध में विरोध में हैं, जिस तरीके जो भारत का स्टैंड है उसके विरोध में है। क्या कहेंगे इस पे आप?
दो चीजें। पहली चीज, जो लोग भारत सरकार के वक्तव्य की या उसके समर्थन की या उसके विरोध की बारे में विरोध करते हैं, उनको ना तो ये पता कि हमास क्या है और फिलिस्तीन क्या है। हमास आतंकवादी संगठन है। ये जब तक वो अपने दिमाग से नहीं समझेंगे उनको कोई और नहीं समझा सकता। और आतंकवाद का अगर आप समर्थन करते हैं तो मैं तो कहूंगा कि भारत आपको इजाजत नहीं देगा।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ केंद्रीय मंत्री general VK Singh. Video journalist Prakash के साथ संदीप पांडे, News18 दिल्ली।